क्योंकि उन्होंने कहीं सुन लिया था कि बाप का जूता जब बेटे के पैर में आने लगे ना तो वो दोनों दोस्त हो जाते हैं। जिस भी घटिया आदमी ने ये वाहियात बात चलाई है ना, गरुड़ पुराण के हिसाब से उसके पकौड़े तले जाने चाहिए नरक में। बाप बाप होता है, वो जब जूता तुम्हारे पैर में आ रहा है ना, वो कब निकल के तुम्हारी गुद्दी पे लग जाएगा तुम्हें पता भी नहीं लगने का। Hi, my name is Nikhil Tyagi and I am a doctor. और यार अब मैं उम्र की उस दहलीज पे आ चुका हूँ जहाँ मेरे दोस्तों की, मेरे भाइयों की, सबकी शादियाँ हो रही हैं। एक कज़न तो मुझसे छोटा है, लास्ट मंथ उसकी भी हो गई। घर वाले मुझे समझा रहे हैं अब तुम जेठ हो गए हो, नई बहुआ के पैर छूने तो उसे आशीर्वाद देना, सदा सुहागन रहो। जेठ जी खुद कुआरे घूम रहे हैं और मुझे ना लव मैरिज करनी है। तो मैं गया पापा के पास, मैंने कहा पापा सुनो, मेरी एक इच्छा है। कह रहे बेटा इच्छा है तो जिंदगी भर इंसान का पीछा नहीं छोड़ती, सुन लो पहले। मैं पापा मेरी शादी करा दो ना प्लीज़, थोड़ी सी करा दो। कह रहे हमारे पूरे खानदान में आज तक किसी ने अपनी मर्जी से शादी नहीं करी है, परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन। मैं करा दो वरना मैं घर छोड़ के चला जाऊंगा। और इस धमकी से ना पापा डर ही गए, क्योंकि एक लौता बेटा जब अपनी जिद पे अड़ जाए ना तो बाप को घुटने टेकने ही पड़ते हैं। तो मान गए पापा घर छोड़ने के लिए। तो मैं कुआरा और लावारिस दोनों। और पता है कायदे से ना मुझे लव मैरिज के लिए इतने ज़्यादा पापड़ बेलने की ज़रूरत पड़नी नहीं चाहिए, क्योंकि मेरे घर वाले ये रिलेशनशिप्स वगैरह को लेकर ना बहुत सपोर्टिव हैं, बहुत ही कूल लोग हैं यार। जब मैं एम बी बी एस में सेलेक्ट हूँ ना तो पापा ने खुद बुलाया, कह रहे भाई आजकल तो सब अपनी मर्जी से कर लेते, शादी देख लें, तुम भी कोई लड़की वड़की मिल जाए तो। मैं बुखार तो नहीं हो गया आपको, कैसी बहकी बहकी सी बातें कर रहे हो ये। अब यार मेरा एक्साइटमेंट तो छप्पर फाड़ गया, मैं तो खुशी के मारे पापा की पुच्ची ले नहीं वाला था, कह रहे ढूंढ लेना पर ladki tyagi honi chahiye. मैं पापा डेढ़ सौ के बैच में एक त्यागी है, वो भी लौंडा, कहो तो कर लूं, छह महीने आप उसे रख लेना, छह महीने साड़ी पहन के मैं उसके घर रह लूंगा, बना लेंगे कुछ सिस्टम। तो ये सब तो मैंने अपने मन मन में बोला। पापा को तो मैंने कट्टू कट एक ही बात कही, ओके पापा, क्योंकि मेरे पापा हैं पुलिस में, अगर उनसे फालतू बकवास करी ना तो उल्टा टांग देंगे पंखे पे और पंखा चला देंगे पांच पे। कह रहे हैं ladki tyagi honi chahiye. तुमने वो वियर्ड से बच्चे देखे मोहल्ले में जो रात को घंटी मार के भग जाते हैं, या दिवाली पे पड़ोसी गाड़ी के नीचे बम लगा के उसकी पुई पुई करवाते हैं, या और कुछ भी नहीं तो बरसात में जोंक पे ही नमक डाल के देखते रहते हैं कि ये कैसे घूम रही है।
वो वियर्ड बच्चा मैं हूं। तो एक तो मेरे जैसे की गर्लफ्रेंड बननी पहले ही बहुत मुश्किल है, ऊपर से मैं सेम कास्ट की भी ढूंढूं, ये कैसी परमिशन है? और ऐसी फालतू परमिशन ना मेरे पापा थोक के भाव में देते हैं। आज से तुम जब चाहो हमारी गाड़ी चला सकते हो घर के कामों के लिए, तुम्हें जहां घूमने जाना है जाओ दोस्तों के साथ पैदल, ये सारी जायदाद तुम्हारी है मेरे मरने के बाद। तो अब जब भी पापा को कहीं बाइक से जाना होता है ना, मैं हेलमेट छुपा देता हूं, ऐसे ही मिलेगी जायदाद, सीधे रास्ते से तो दे नहीं रहे। अभी कुछ दिन पहले ना मेरे बाबा की अचानक से तबीयत ख़राब हो गई, और बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई एक्चुअली, तो उन्हें हॉस्पिटलाइज करना पड़ा। पूरी फैमिली बहुत परेशान थी। मैं ये सही मौका है, अब दुनिया के हर बुढ़े की तरह बाबा घर वालों को ब्लैकमेल करेंगे कि मैं मरने से पहले निखिल की शादी देखना चाहता हूँ। एकदम से कोई बहू मिलेगी नहीं और मैं नेहा को लाके खड़ा कर दूंगा। इधर बाबा की सांसें तेज होंगी, उधर मेरी शादी की तैयारियां तेज होंगी, और फिर मैं डायरेक्ट आई सी यू से आशीर्वाद लेके सीधा हनीमून के लिए मालदीव्स निकल जाऊंगा, लक्षद्वीप लक्षद्वीप निकल जाऊंगा। सॉरी मोदी जी, लेकिन इससे पहले मेरी शादी की शहनाइयां बजती, बाबा ने गद्दारी ही कर दी, ठीक होके घर वापस आ गए। अब मैं पूरा दिन बाबा के आसपास मंड रहा हूं। मैंने कहा बाबा बाबा, और भैया बाबा ब्याह की बात ही ना छेड़ के दे। एक दिन पापा से कह रहे तेरे लौंडे पे कुछ काम ना है क्या, पूरे दिन इरिटेट करता रहता है, बै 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 बै। एक दिन परेशान हो गया ना, मैंने खुद ही पूछ लिया, मैंने कहा बाबा जल्दी से एकदम पहले जैसे हो जाओ, फिर तो आपको मेरी शादी में भी तो चलना है ना, है ना, है ना? कह रहे नहीं हमारी ऐसी कोई इच्छा नहीं है। अरे मेरी तो है। कह रहे बेटा इच्छाएं तो जिंदगी भर इंसान का पीछा नहीं छोड़ती। मैंने कहा अरे यार। और यार लास्ट वीक तो कुछ ऐसा हुआ ना जिसका मुझे हमेशा से डर था, मेरा रिश्ता आ गया। एम बी बी एस करके तुम्हारे पास मरीज आए ना आए, रिश्ते खूब आते हैं। पापा कह रहे शाम को तुम्हें देखने वाले आ रहे हैं, थोड़ा तहजीब से पेश आना उनसे। मैं निश्चिंत रहो आप, लड़की वाले की आंखों में आंखें डाल के नाक से चूहा निकालूंगा, मैं खुद ही बक जाएगा। तो वो अंकल आए शाम को मुझे देखने, तो पहले तो मैं उन्हें इतरा के दिखा रहा था, मैं अंकल अभी तो मेरी शादी की उम्र भी नहीं हुई, अंकल अभी तो मुझे आगे भी बहुत पढ़ना है। कह रहे बेटा इकलौती लाडो है हमारी, पचास लाख कैश देंगे और एक ऑडी।
मैं पापा जी आपने तो कुछ खाया ही नहीं अभी, काजू की बर्फी तो खानी पड़ेगी पापा जी। हैं पचास लाख और ऑडी। बिचौलिया जो रिश्ता लेके आया तो तो बेहोश ही हो गया सुन के, उसे ही नहीं अंदाजा था इतनी महंगी पार्टी है। कह रहा अरे इससे तो अपने ही लौंडे की शादी करा देता इनकी लाडो से। और बगल में मेरे पापा बैठे देख रहे कि हमें तो कभी पापा जी नहीं कहा इसने। और यार देखो, इससे पहले तुम मुझे जज करो कि ए, पैसे देख के फिसल गया। मैंने ना एक बार नेहा से बस इतना कहा था, बेबी अपनी शादी में ना यार रसमलाई की स्टॉल रखवाएंगे। अरे ओ बेबी के बाबा, मनी प्लांट नहीं मेरे पापा के पास, पैसे खर्च करिए और खूब स्टॉल लगवाइयो, स्टॉल पे खड़ा रही हो तू पूरी शादी में। शादी के खर्चे में कॉन्ट्री की बातें चल रही हैं। अब किस मुंह से मांगू मैं दहेज? यहां रसमलाई नहीं मिल रही, तुम्हें लग रहा है गाड़ी मिल जाएगी। और यार एक सिंपल सी बात समझो, मैंने बचपन से बिल्कुल मौज नहीं ली, इतनी मेहनत करी डॉक्टर बना, अब जब शादी की उम्र आई तो दहेज मिलना बंद हो गया यार। आप हमसे हमारी जान भी मांगते तो हम दे देते, पर आपने तो हमसे हमारा गुरूर छीन लिया। पूरा पूरा दिन बैठा रहता था मैं पढ़ाई करने के चक्कर में, तशरीफ भी चपटी हो गई मेरी। देखना क्या जूसी बम्स हुआ करते थे मेरे। लेकिन मैंने भी सोच रखा है कि शादी के बाद ना वो सूर्यवंशम के अमिताभ बच्चन की तरह लूंगा एक साइकिल और इसे बिठाऊंगा डंडे पे। मैं गाड़ी में बैठेगी, चल तो पढ़ाई कर कलेक्टर बन चल, नहीं है बस की बैठी रह तो डंडे पे। कोरे कोरे सपने मेरे बरसों से थे। पर अब क्यों लूं मैं साइकिल? अब मुझे क्या मिल रहा है? पचास लाख और ऑडी। मैं हेलो नेहा बेबी, पापा ने शादी के लिए मना कर दिया। हाँ यार मुझे भी बड़ा दुख हुआ जान के। नहीं बेबी वो सदमा बहुत गहरा पहुंचा है ना, तो मैं समझ नहीं पा रहा हंसूं के रोऊं। नहीं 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 वो कह रहे हैं कि बिना रसमलाई के तो फेरे होने ही नहीं दूंगा। मैं एक मिनट जरा, फिर क्या हुआ, पापा बुला रहे पापा? मैं नहीं, पापा जी बुला रहे हैं।
मैं हाँ जी पापा जी। कह रहे बेटी जी आपकी कोई और डिमांड? मैं डिमांड? आप गोद ले सकते हो क्या मुझे? ये पुलिस वाले अंकल को जमानत के पैसे दे दो और मुझे यहां से रिहा करा लो, मुझे अपने साथ अपने घर ले चलो पापा जी प्लीज। पापा जी त्वमेव माता पिता त्वमेव। लेकिन इससे पहले कि मेरी अडॉप्शन के कागजों पे साइन होते, मेरे पापा की पता नहीं कौन सी ईगो हर्ट हो गई, गुस्सा ही कर गए। ससुर जी के सामने ऐसे गंदे गंदे से इशारे कर रहे। और भैया मुझे अपने पापा से लगता बहुत ज़्यादा डर, क्योंकि मैंने एक बार बचपन में सुना था कि एक बार पार्वती मैया को नहाने जाना था और वो गणेश जी को बाहर खड़ा कर गई। सुनी तुमने कहानी? कहानी नहीं है, चेतावनी है वो। एक तो जैसी कहानी में भोलेनाथ की एंट्री हुई ना और गणेश जी ने एकदम भाग के पैर छू के पापा जी नमस्ते नहीं बोला, मैं वहीं समझ गया। मैंने कहा आज लट चटका देंगे शिव जी, आज बना देंगे मम्माज बॉय। लेकिन गणेश जी वहां नहीं रुके, पापा का रास्ता रोक के खड़े हो गए, नहीं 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 आगे तो नहीं जाने दूंगा। क्योंकि उन्होंने कहीं सुन लिया था कि बाप का जूता जब बेटे के पैर में आने लगे ना तो वो दोनों दोस्त हो जाते हैं। जिस भी घटिया आदमी ने ये वाहियात बात चलाई है ना, गरुड़ पुराण के हिसाब से उसके पकौड़े तले जाने चाहिए नरक में। बाप बाप होता है, वो जब जूता तुम्हारे पैर में आ रहा है ना, वो कब निकल के तुम्हारी गुद्दी पे लग जाएगा तुम्हें पता भी नहीं लगने का। तो मैं डर गया, मैंने कहा आज पिटाई होगी। लेकिन शिवजी ने ना एक डिफरेंट अप्रोच अपनाई, काफी यूनिक स्ट्रेटेजी, और मुंडी ही उड़ा दी, अपने ही लौंडे की मुंडी उड़ा दी। भोलेनाथ इतने दयालु है ना कि वो राक्षसों को माफ करके वरदान दे देते हैं। वो इतने प्यारे कि उनका नाम भोले है। अगर वो भी गुस्से में अपने लौंडे की मुंडी उड़ा सकते हैं तो मेरे पापा तो इतने भोले हैं भी नहीं। ऊपर से पुलिस में है, सरकारी तमंचा आंटी में लगा के घूमते हैं। पूरा बचपन इतना खौफ में बीता है ना मेरा, अपने घर में घबराया घबराया ऐसा घूमता रहता था मैं। मैं पता नहीं कब टारगेट प्रैक्टिस कर ले मेरे जूसी बम्स पे। तो पापा जब भी ड्यूटी से वापस आते हैं ना तो मैं हमेशा उनसे दस फुट दूर रहता हूँ। जब वो वर्दी बदल देते हैं, बंदूक उठा के कहीं अलमारी के ऊपर रख देते हैं, तब मैं उनसे पाँच फुट दूर रहता हूँ। पास में फिर भी नहीं जाता, ना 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 ना, मैं वर्दी तो उतार दी, पापा तो अपनी मारने का मन कर गया, क्या भरोसा। और भाई साहब दहेज की बात सुन के तो पता नहीं उनकी कौन सी नस चटकी, उससे कह रहे ओए इकलौता लड़का है मेरा, कोई सामान नहीं है जो बेच दूं, इसलिए पढ़ा लिखा के डॉक्टर नहीं बना के कल को कोई भी अगर मुंह उठा के आ जाएगा और इसकी बोली लगा देगा।
और यार मुझे इतना अच्छा लगा ना। देखो एनिमल मूवी में दिखाया तो बिल्कुल सही है, हर लड़का इस उम्मीद में जी रहा है कि एक दिन ऐसा आएगा जब वो अपने बाप की नज़रों में अपने लिए इज्जत देखेगा। और जब मेरे पापा ने बिना मेरे कुछ कहे मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट को ऐसे प्रोटेक्ट सा किया ना, तो एक बहुत ही इमोशनल सा मोमेंट हो गया वो मेरे लिए, बहुत ही टची सा। पर मैं कह रहा हूँ कि कि एक बार मुझसे पूछ लो ना, क्या पता मैं बिकना ही चाह रहा हूँ। पर भाई साहब पापा हो गए आग बबूले, पापा ने भगा ही दिया उन्हें घर से। काजू की बर्फी भी नहीं खाने दी बिचौलिए को। अगले दिन मुझे बुला के कह रहे, सुनो ऐसा करो तुम अपनी गर्लफ्रेंड से बात करवाओ, उसी से करा देते हम तुम्हारी शादी। करे करे से मैं पापा वो एक्चुअली कह रहे क्या हुआ? मैंने कहा वो ब्रेकअप हो गया। कह रहे क्यों, लड़की खराब थी? नहीं गरीब थी, गरीब थी लड़की पापा। मैंने कहा पापा वो जब अंकल मुझे कल देखने आए थे, कह रहे कौन? पापा जी। मैंने कहा वो इतना दहेज क्यों ऑफर कर रहे थे, बहुत अमीर थे क्या? कह रहे नहीं अमीर क्या, वो त्यागियों की ज़मीनें बिक गई हैं और मुआवजा मिल गया कैड़ा, अब उन पे काम भी कुछ है नहीं तो चलो बालक ही ब्याह लो। खैर छोड़ो, उन्हें बहुत लड़कियां हैं दुनिया में, हम तुम्हारे लिए और ढूंढ देंगे। मैंने कहा हाँ पापा ढूंढ लेना, पर ladki tyagi honi chahiye. आप में से तो कोई त्यागी नहीं है ना? अरे भाई लड़कों से नहीं करनी शादी, अभी बताया मैंने। लड़कियों में से तो कोई त्यागी नहीं है ना, क्योंकि पापा बाहर ही खड़े हैं कुंडली लेके। अगर गुण मैच हो गए ना तो यही माइक को साक्षी मान के फेरे ले लेंगे। तो that's my time, thank you for listening so graciously, thank you so much.